तो हेलोगी मर्स वलकम बैक टो नादर वीडियो और आज किस वीडियो में आपके लिए लेकर रहा हूँ डीबग स्टीक एड़ॉन फॉर माइंक्राफ पॉकेट एडिशन वो भी 1.20 वर्जन के लिए मुझे इसी के उपर एक मेरी ओड वीडियो पर कमेंट आया था कि 1.20 के लिए भी डिबग स्टीक आड़ॉन लाओ इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ लेट्स बिगिन फर्स्ट अफॉर आपको एक डाउनलोड लिंक मिल जाएगे दिस्ट्रिप्शन में ये मेरे एक वेबसाइट है माइंक्राफ मॉड्स के उपर आपके इसमें बहुत सारे मॉड्स एड़ॉन्स मिल जाएगे सो आपको ये link मिलेगी जिस आपको download डाउपर click करना है automatically आपको जो page हो scroll होना start हो जाएगा download button के दरफ then यहापको एक download button मिलेगा just उसके उपर आपको click करना है और आपकी जो file ये automatically download हो जाएगी and आपको पताएगे file को कैसे add करना है Minecraft में file add-on के बायद जो add-on है import हो गया आपको just a new world create करना है या फिर आपका world open करना है जिसमें सबसे पहले experiments की जो features है add-on creators के उसमें से आपको holiday features and एक मिलेगा आपको beta apis उसको on कर लेना है that's it उसके बाद आप जो आपका behavior pack है आपको या पर कोई भी resource pack नहीं देखने को मिलेगा just a behavior pack होगा जिसको आपको activate कर लेना है and सबसे पहले हम एक क्या पर game mode कर लेंगे creative and create creative world नहीं किया तो भी चलेगा कोई problem नहीं अभी हम आ चुके हैं हमारे world में and आपकी जरुत पड़ेगी command की जो आपको आपकी chat box में type करना है जिसके बाद आपको stick मिलेगी so चलते command box में and मैंने उसको already copy करके रखा just में यहापे paste कर दूँगा आप screen पर देख सकते में description में भी add कर दूँगा so मुझे stick मिल गई इसके यूज़ करके हम जो हमारे java वाला काम करते है वे okay तो हम यहापे grass इसको change कर सकते है अलग-अलग flowers में वेक uses में और अगर हम long hold करके रखेंगे तो इसको feature हम change कर सकते है कि हमें किसवे इसको change करना है अपग्रेट करना है okay हमने grass पे try कर लाए अभी try करते है wood के उपर अगर मैं directly tap करूँँगा तो वा भी इसकी direction change कर रहा है एंड में long hold करूँगा तो यह property change करेगा मतलब wood का type change करेगा ओके good ओके एंड इसे long hold करेगे बाद वापीस से दो ही type केस में कि हम direction change कर सकते है अभी कुछ और चीज़ों पर भी try कर लेते हैं इसको so first ओके यहां पर मुझे अलक्सी मिल गई हम डर्ट पर try नहीं कर सकते हैं sand पर कर सकते right good यहां पर लिख्या रहे कि को इसकी properties हम change नहीं कर सकते हैं okay sand बना सकते हैं फिर उसका type change कर सकते हैं nice अभी हम check कर दिए inventory से कुछ चीज़ें जैसे कि यह fences, bricks, walls ले लिए हमने और यहां पर stairs ले लिए okay इनको place करते हैं देखते हैं हम इसमें क्या क्या changes कर सकते हैं so यह चीज़े में मैंने आप प्लेस कर दी अभी मेरे पास stairs से उनको भी आप प्लेस कर देते हैं let's see हम क्या changes कर सकते हैं tap करने से उसकी direction change होगी hold करने से new okay upside down हम उसको on off कर सकते है true false and बस यह दो ओक एक और है water log हम पानी भी बरसतिस में fine okay हम इन में भी कर सकते हैं वो तो फिर इसमें भी होना चाहिए इस पे yes कर सकते है ओ शिट यह नहीं करना चाहिए अभी पानी सब इसमें हो गया हटा दो भाई पानी यहां से भी गायब पानी ऑप्के ंड वहांसे भी पानी रिमुव तो हो गया भी कहां से पानी आरहा है वह कुमised past marriage कर मिल सकते है और और भी कुछ चीज है तो देख लेते समें में और क्या change करने को मिल सकता है ओके इसमें हम एक और type change कर सकते हैं जो भी type हो गा हो इसका fences का oak की fence चाहिए है हमें या फिर किसी और wooden type की वो में आप इस चेंज कर सकते हैं और एक water वाला भी इसमें होता हूं long wall कर गा हम वो properties के type change कर सकते हैं ओके good nice और I think ऐसके इस वीडियो के लिए बस इतना ही अगर आप यह वीडियो अच्छी लिए तो वीडियो के लाइक कर दो description में आपको download link बिल जाएगी वहाँ से download कर सकते हो वीडियो अच्छी लिए तो अपने friends के साथ भी share कर लेना चैनल पे नियूर सबस्क्राइब कर दो मैं मिलता हूँ से अगरी वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई